दोस्तों, इसे महज संजोग कहें या कुछ और, मगर दो वक्त की रोटी के लिए देह व्यापार करने वाली सेक्स वर्कर्स हर साल दो जून को इंटरनेशनल सेक्स वर्कर्स डे मनाती है। वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में दो जून के दिन तकरीबन सौ यौनकर्मियों के साथ यह शुरू हुआ और आज तक इसे मनाया जा रहा है। इसे मनाने के पीछे खास वजह है। सेक्स वर्कर्स के लिए यह बहुत ही खास है। यौनकर्मियों के अधिकारों, सेक्स वर्कर्स राइट्स के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से दुनिया भर में इसे मनाया जाता है, क्योंकि सेक्स वर्कर्स के साथ पुलिस से लेकर आम लोग तक शोषण करते हैं, जिससे उनका जीवन और भी मुश्किल भरा हो जाता है। अगर हम भारत की बात करें तो यहाँ पर सेक्स वर्कर की संख्या बहुत अधिक है। National AIDS control organisation नाको के आंकड़े के आधार पर बात करें तो भारत में सेक्स वर्कर्स की संख्या तकरीबन छह दशमलव तीन सात लाख है। हमारे देश में रेड लाइट पर रोजाना करीब पाँच लाख लोग सेक्स वर्कर के संपर्क में आते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक देश भर में एक सौ दस Red Light Area है। बता दें कि कोरोना वायरस से फैली महामारी के कारण इनका जीवन संकट में है, जिसको लेकर कुछ लोग आवाज भी उठा रहे हैं। महामारी के कारण आम जनों की सेक्स लाइफ भी प्रभावित हुई है। इतना ही नहीं, एशिया का सबसे बड़ा Red Light Area हमारे देश में ही है। इस वीडियो में हम अपने देश के चर्चित और सबसे बड़े Red Light Area के बारे में जानेंगे। मैं हूं आपके दोस्त Mr support2. अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर वन, भारत का सबसे बड़ा red light area Sonagachi. Sonagachi Kolkata, पश्चिम बंगाल हमारे देश भारत और एशिया का सबसे बड़ा Red Light Area कहा जाता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यहां करीब दस हजार से अधिक सेक्स वर्कर्स काम करते हैं। sonagachi में सैकड़ों बहुमंजिला इमारतें हैं, कुछ नई और कुछ पुरानी, जहां पर सेक्स वर्कर्स रहती हैं। साथ ही यहीं पर अपने कस्टमर के साथ मिलती हैं। यह बहुत चर्चित है। बता दें कि sonagachi Red Light Area के ऊपर डॉक्यूमेंट्री बॉर्न इनटू ब्रॉथल्स को दो हज़ार पाँच में ऑस्कर अवार्ड भी मिल चुका है। नंबर टू, देश का दूसरे सबसे बड़ा red light area Kamathipura. Kamathipura Mumbai red light area एक जमाने यानी दो हज़ार पाँच से पहले देश का सबसे बड़ा Red Light Area था, मगर साल दो हज़ार पाँच में डांस बार पर बैन लगने के बाद इनकी संख्या कम हुई और अब यह देश का दूसरे सबसे बड़ा Red Light Area माना जाता है। मुंबई की सेक्स वर्कर्स दो हज़ार पाँच के बाद दर दर की ठोकर खाने लगी। ऐसा कहा जाता है कि उसके बाद वहां की सेक्स वर्कर कहीं दूसरी जगह चली गईं, क्योंकि उनको रहने की जगह आदि को लेकर काफी दिक्कतें होने लगी थी। नंबर थ्री, तीसरा बड़ा Red Light Area बुधवार पेठ। यह महाराष्ट्र का दूसरा सबसे बड़ा Red Light Area माना जाता है। बुधवार पेठ पुणे में करीब पाँच हजार सेक्स वर्कर काम कर रही हैं। बुधवार पेठ में करीब चार सौ कोठे हैं। इस तरह से यह भी हमारे देश का एक प्रमुख Red Light Area है, जहां पर काफी संख्या में सेक्स वर्कर काम करती हैं। नंबर फोर, उत्तर प्रदेश का Red Light Area. Uttar Pradesh का red light area Mirganj, Prayagraj, Allahabad भी देश का प्रमुख Red Light Area माना जाता है, मगर यहां पर इलीगल ट्रैफिकिंग के केस अधिक देखने को मिलते हैं। इस कारण पुलिस की पैनी नजर बनी रहती है। यहां पर पहले मुजरा हुआ करता था, लेकिन अब देह व्यापार के लिए मशहूर है।
नंबर फाइव, नई दिल्ली का Red Light Area. देश की राजधानी में भी एक चर्चित Red Light Area है। नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के पास स्थित G B road red light area देश भर में फेमस है। यहाँ पर करीब दो तीन हजार सेक्स वर्कर्स काम करती हैं। बड़ी बड़ी इमारतों में यहाँ महिलाएं देह व्यापार करती हैं। दिल्ली के gb road पर कोठी नंबर चालीस से इकहत्तर तक इन्हीं के कोठे हैं। लॉकडाउन के कारण यहाँ पर सेक्स वर्कर्स की संख्या अब हजार से भी कम हो गई है। नंबर सिक्स, बिहार का Red Light Area. जहाँ की लीची पूरी दुनिया में मशहूर है, वहीं पर एक Red Light Area भी है, चतुर्भुज स्थान। यह मुजफ्फरपुर बिहार में है। यह एक मशहूर मंदिर के पास Red Light Area है। स्थानीय लोग बताते हैं कि यहाँ पर देह व्यापार लंबे समय से चल रहा है। यहाँ पर वर्कर्स प्राचीन काल से ही रह रही है। ऐसी ही अनोखे जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में अन्य एक जानकारी के साथ।